नमस्कार। ek mulakat कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन। मित्रों, समाज को, संसार को उत्कृष्ट बनाना, उत्कृष्ट देखना हम सबकी कामना रहती है। एक ऐसा समाज हो जिस समाज में आपस में स्नेह हो, शांति हो, सहयोग हो, प्यार हो, किसी प्रकार का द्वंद्व ना हो। कहने का भाव राम राज्य हो, जहां किसी भी प्रकार की आसुरी जो शक्तियां हैं वो ना हो, हम सबकी ये कामना होती है। brahmakumaris भी इसी उद्देश्य को लेकर 1936 से लेकर के कार्य कर रही हैं, सतत प्रयासरत हैं अपने अलग-अलग प्रभागों के माध्यम से। उन्हीं प्रभागों में से एक प्रभाग है आर्ट एंड कल्चर प्रभाग, जो कि समाज को उत्कृष्ट बनाने के लिए जो कलाकार हैं उन्हें निखारने का कार्य कर रहा है और साथ ही उनके अंदर भी आध्यात्म को लाने का प्रयास कर रहा है। उनके माध्यम से ही एक सुंदर सम्मेलन का आयोजन brahmakumaris के हेडक्वार्टर्स में रखा गया था और उसी सम्मेलन में पधारी हुई श्रीमती Anuja Lokre जी आज इस मंच पर हमारे साथ हैं, जो एक्ट्रेस भी हैं, Model भी हैं और सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं। आइए उनके अनुभवों से जानते हैं कि इस बार उन्होंने यहाँ से क्या सीखा है, क्या पाया है और क्या लेकर के जा रही हैं। अनुजा जी, बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन आपका। ओम शांति।
ओम शांति।
शांति। brahmakumaris इसके प्रांगण में आप आई हैं, खास करके वहाँ से, बॉम्बे से, वहाँ की चकाचौंध भरी जिंदगी से बाहर निकल के, तो अध्यात्म और वहाँ का एक चकाचौंध भरा जो जीवन है, दोनों में कैसे सामंजस्य आप स्थापित करती हैं या कुछ नया यहाँ पे आपको लगा करके?
नहीं, जब मैं पहली बार 2019 में यहाँ आई आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंट के कॉन्फ्रेंस के लिए, अभी मैं सेकंड टाइम आई हूँ।
जी। हम्म।
जब पहली बार मैं आई और मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं थी कि ज्ञान सरोवर के बारे में मैंने सुना नहीं था, brahmakumaris इसके बारे में ऑफ कोर्स सुना था, लेकिन जब मैं ज्ञान सरोवर पहुंची और मुझे इतना अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा।
जी।
और सारे जो भाई हैं बहनें हैं उनके चेहरे ऐसे ग्लोइंग, बिल्कुल ग्लो था। वो देख के तो हम लोगों को लगा कि हम लोग क्या आर्टिस्ट होके मेकअप करना पड़ता है ऐसी ग्लो लाने के लिए। तो पहले तो ये था मन में, तभी तो मुझे राजयोग के बारे में या उनके किसी भी एक्टिविटीज के बारे में कुछ पता नहीं था।
<laughs> हाँ, हाँ। जी, जी।
और फिर जब मैंने सेशंस अटेंड करना शुरू किया तो इतना अच्छा लगा, बहुत सुंदर, कि सिर्फ उनके चेहरे पे नहीं, पूरे जो वाइब्स थी वो इतनी पॉजिटिव और अच्छी लगने लगी। मुझे वो पेड़ पौधे जमीन ऐसे लगा कि मैं स्वर्ग में आई हूँ।
हाँ, हाँ।
यानी किसी को लगेगा कि ये एग्ज़ैजरेट कर रही हैं, लेकिन वो वैसा मौसम भी ऐसा था, सब जगह फूल ही फूल और सभी पत्तों में, फूलों में पॉज़िटिविटी इतना बहुत अच्छा लगा।
जी।
और जब मैं वो कोर्स करके यहाँ से गई तो मुझे नहीं पता था कि मैं कुछ फ़ॉलो करूँगी, वहाँ Mumbai की लाइफ़ में जाके।
हाँ, हाँ।
लेकिन पता नहीं है अपने आप मैं ब्रह्म मुहूर्त के बारे में सुना था।
जी।
मुझे अंदर से ही मैं 4-5 बजे मुझे नींद खुलने लगी मेरी।
हाँ, हाँ।
और फिर मैंने स सोचा अमृत वेले है, मैंने यहाँ अटेंड किए हुए थे, तो वो करना चाहिए कि हाई वाइब्रेशंस रहती है उस टाइम, आपको मेडिटेशन करना चाहिए, उससे आपकी जो कुछ भी आपको मन में है इच्छा पूरी हो जाती है, आप कनेक्ट कर सकते हो।
हुँ।
मैं करने लगी, अपने आप, किसी ने मुझे फ़ोर्स नहीं किया था, मुझे किसी को प कुछ पता नहीं।
हाँ, हाँ। जी।
तो इतना अच्छा लगा कि ये इफ़ेक्ट मुझमें ये चेंजेस आए, ये अवेयरनेस मुझमें आई।
बहुत सुंदर। जी।
उसके बाद में मैं जब यहाँ आई थी तो मैं नॉन-वेज खाती थी। यहाँ से मैं गई Mumbai वापस। अपने आप मेरा नॉन-वेज खाना बंद हो गया।
हुँ।
सब लोग बोले ऐसे थोड़ी है, कुछ भी बोलती है तू तू मैंने बोला मुझे इच्छा ही नहीं हो रही है, अंदर से ही इच्छा नहीं हो रही।
जी।
तो ये धीरे-धीरे चेंजेस मुझमें आने लगे। सब
आपको कहा गया था कि नॉन-वेज नहीं खाना है या फिर बिना किसी के कहे ही आपके अंदर से ये प्रेरणा?
मैंने वही वो कहा ना, बिना किसी ने मुझे किसी चीज़ के लिए brahmakumaris में फ़ोर्स नहीं करते हैं।
<chuckles> जी, जी।
तो मुझे किसी ने कोई फ़ोर्स नहीं किया था, ना आप सुबह उठो, उन्होंने सिर्फ़ मुझे वो ज्ञान दिया कि आप ऐसा करोगे तो ऐसा हो सकता है।
हुँ। जी।
आपको अगर आपके नेगेटिव थॉट्स पॉज़िटिव में बदलने हैं तो आपकी थॉट प्रोसेस आपको चेंज करनी पड़ेगी।
हुँ, हुँ।
उन्होंने सिर्फ़ नॉलेज दिया, यहाँ पर किसी बात के लिए फ़ोर्स नहीं किया।
जी।
लेकिन जब आप अपने आंतरिक मन में चेंजेस लाते हो, एक्सेप्टेंस लाते हो, अवेयरनेस आपकी आ जाती है, नॉलेज बढ़ जाता है, आप अपने आप हो जाता है।
हुँ। जी।
और यानी मेरे एग्ज़ाम्पल में मेरे साथ ऐसे हुआ।
बहुत सुंदर। तो आप सुबह उठने भी लगीं 4 बजे, ध्यान करने लगी और साथ ही ये जो चीज़ें हैं नॉन-वेज आदि वो भी छूट गईं।
हाँ, हाँ। हाँ।
तो आपको ये जो आपने एक Spirituality अपनाई जब पहली बार आप आई थीं तो, उसका आपके कार्यक्षेत्र में क्योंकि आप मॉडलिंग के फ़ील्ड से हैं, एक्टिंग करती हैं, आप Social Activist भी हैं, तो आपके क्षेत्र में, कार्यक्षेत्र में किस प्रकार का परिवर्तन आपको देखने को मिला?
हाँ, हाँ। हाँ। बिल्कुल। बीइंग एन Actor आपको बहुत स्ट्रेस भरी लाइफ़ जीनी पड़ती है।
जी।
यानी आप एज़ अ ह्यूमन बीइंग भी स्ट्रेस रहती है, लेकिन Actor की स्ट्रेस वो भी उसमें ऐड हो जाती है।
आप ऑडिशंस देने जाते हो, हज़ारों लोग आते हैं एक छोटे रोल के लिए, और उसके बाद में इन हज़ारों में से सिर्फ 5 या 10 शॉर्टलिस्ट हो जाते हैं और उसके बाद में सिर्फ एक का सिलेक्शन होता है।
हुँ।
तो आप उस प्रोसेस से जाते हो तो आपके मन में ऐसा लगता है कि वो एक मैं होनी चाहिए, मुझे मिलना चाहिए वो चांस। और जब नहीं मिलता है वो रिजेक्शन, उसको डाइजेस्ट करने के लिए आपको मेडिटेशन की बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वो एक स्ट्रेस और ऐसा आपके साथ ज़रूरी नहीं है रोज़ भी हो सकता है।
हुँ।
रोज़ आप ऑडिशंस दे रहे हैं, आपका रिजेक्शन होता है, क्योंकि वो एक ही बंदी होती है या बंदा होता है, उसका सिलेक्शन होता है।
बिल्कुल।
तो ये रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ये रिजेक्शन को एक्सेप्ट करना, और बहुत सारे प्रॉब्लम्स होती है, सेट पे जाते हैं, Mumbai में ऐसे भी लाइफ बहुत ही हार्ड और बिजी है, ट्रैफिक बहुत रहती है, आपको फिर पहुंचना है, आप टाइम पे नहीं पहुंचते, ये स्ट्रेस है। ये बहुत सारी स्ट्रेस से डिप्रेशन भी आती है क्योंकि आपको काम भी नहीं मिलता है।
हुँ, हुँ।
उस वक्त मुझे राजयोग मेडिटेशन बहुत ही काम आया कि अपने आप को कैसे पीसफुल रखना है, अपने आप में वो एक्सेप्टेंस कैसे लाना है। वो मैंने अपने आप को, अपना जी सोच है वो मैंने बदल दी।
जी।
पहले मैं बहुत सोचती थी, मुझे बहुत तकलीफ होती थी अंदर से, क्यों नहीं मुझे मिला, क्या मैं, मेरी एक्टिंग खराब है, क्या मैं दिखती नहीं हूँ अच्छी, क्या प्रॉब्लम क्या है।
हुँ।
लेकिन फिर मैं सोचने लगी, मेरी पॉजिटिविटी, जब मैं मेडिटेट करती हूँ तो मैं बाबा के साथ योग लगाती हूँ, वो जो सुप्रीम पावर है, तो ब्रह्मा बाबा, शिव बाबा, सुप्रीम पावर, और फिर उनसे बात करती हूँ।
जी, परमात्मा से जुड़ जाते हैं। जी, जी।
ये जो बातें नहीं तो हम आम जिंदगी में अपने फ्रेंड से करते हैं और उससे निगेटिविटी बढ़ती है, क्योंकि 10 लोग आपको 10 बोलते हैं, अरे कुछ नहीं है, ऐसा ही होता है ये, तो वो निगेटिव फिर आप भर जाते हो उससे।
<chuckles> जी। हाँ, हाँ।
तो जब आप योग लगाते हो, बाबा से बात करते हो, सॉल्यूशंस मिलने लगते हैं अपने आप, आपकी शक्ति बढ़ने लगती है, आप में निगेटिविटी एक्सेप्ट करने की, उसको पॉजिटिव थॉट में बदलने की शक्ति मिल जाती है।
हुँ, हुँ। जी।
तो नहीं काम मिला फिर भी मैं आज के जीवन में सुखी हूँ कि नहीं मिलता है कभी कभी आपको एकदम बहुत सारा मिलता है, कंटिन्यूअसली आप शूट करते रहते हैं, कभी-कभी आपको नहीं मिलता है। आप जब योग में हैं तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो राजयोग मेडिटेशन से ये मैंने सीखा है।
हुँ। जी, जी, ये कितनी बड़ी उपलब्धि है, अन्यथा व्यक्ति जब अ, असफल होता है तो कितना निराश हो जाता है, डिप्रेस हो जाता है और प्राप्तियाँ होती हैं तो कई बार बहुत अहंकार में भी आ जाता है।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। यस।
इन सभी चीज़ों में एक समान स्थिति रहना, ये बहुत बड़ी एक उपलब्धि की बात हो जाती है।
वो बैलेंस बिल्कुल मिल गया है।
जी, जी। तो क्या लगता है कि ये जो एक सुंदर राजयोग की विधि है, आज समाज के ना केवल जैसे आप एक्टिंग के फ़ील्ड में हैं, लेकिन आज हर एक फ़ील्ड में यही देखने को मिलता है जो आपने कहा कि वहाँ भी स्ट्रेस है, भागम-भाग है, एक रिजेक्शन वाली कई बार स्थितियाँ रहती हैं।
हुँ। बिल्कुल।
तो क्या ये राजयोग का जो अभ्यास है, हर एक को मदद कर सकता है?
ऑफ कोर्स मैं अभी बीइंग एन Actor मैं ये बात कर रही थी, बट मैं Yoga Trainer भी हूँ, मैं स्पीच एंड ड्रामा ट्रेनर हूँ, मैंने बच्चों के साथ भी मैंने बहुत सारे सेशंस और वर्कशॉप करती हूँ और योगा के लिए भी मैं बहुत सारे वर्कशॉप्स करती हूँ।
जी। हम्म।
तो एक आम आदमी के साथ भी मैं मैं रिलेट करती हूँ। तब मैं जब, क्योंकि हर वक्त लोग सिर्फ यही बोलते हैं कि बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, या मेडिटेशन करना है तो बस आप आँख बंद करो और अपने निगेटिव विचारों को रोक दो।
हम्म।
कोई ये नहीं बताता कि आपके निगेटिव विचारों को पॉजिटिव थॉट्स में कैसे चेंज करना है।
जी।
तो राजयोग कोर्स में आकर मैंने ये सीखा है, नहीं तो मेडिटेशन के तो बहुत सारे कोर्सेज है और उसमें यही बताते हैं।
हम्म, हम्म।
तो मैं चाहती हूँ कि हमारे फील्ड से जो यंगस्टर्स हैं, बहुत सारे कहीं-कहीं से आते हैं, सबको शाहरुख खान बनना है, अमिताभ बच्चन बनना है, रेखा बनना है, और छोटे-छोटे गांव से आते हैं जिनके पास लिमिटेड पैसे रहते हैं और गांव से आते हैं तो उनको वा-, लगता है कि अगर मुझे ये काम नहीं मिला तो मैं नो एंट्री है, तो मैं वापस नहीं जा सकता हूँ। तो वो लोग यहाँ आके फिर वो गलत रास्ते जाते हैं या स्ट्रेस बढ़ती है, डिप्रेशन जाता है। बहुत सारे लोगों ने सुसाइड किया है इस दौरान।
जी।
मुझे आप सभी लोगों से ये निवेदन है, brahmakumaris वालों से भी और मेरे एक्टर्स जो दोस्त हैं उनसे भी, कि आप एक बार आप अपनी तरफ से यंगस्टर्स को, अम, टारगेट करने की कोशिश कीजिए कि उनके समझ में आए, क्योंकि सबके मन में क्या है, कॉमन मैन, एक्टर्स हो या कोई भी, कि ये संस्था है, यहाँ पर आप को समर्पित करना पड़ता है, आप डेडिकेटेड होने चाहिए, आप संसार में रह के ही ये सब नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
तो मैं संसार में रह के ये कर रही हूँ, मैं संसार में हूँ, योग कर रही हूँ और मुझे वो पावर्स मिले हैं और मुझ में चेंजेस आए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
मुझे सभी से ये निवेदन है कि आप भी करके देखिए, और यहाँ पर कोई ऐसा फोर्स नहीं करता है कि आपको वाइट ही पहनना है, आपको रोज़ सुबह ही 4 बजे उठना है, आपको नॉनवेज नहीं खाना है, क्योंकि मेडिटेशन इम्पॉर्टेंट है और उसके तरीके इम्पॉर्टेंट है जैसे करना है।
हम्म। <laughs> जी।
वो, वो जो सारी सीख है वो यहाँ पर मिलती है और everything is free of cost.
हम्म, हम्म।
यानी बहुत सारे लोगों के को लगता है कि पैसे देने पड़ेंगे, सेंटर्स भी अवेलेबल है इतनी तादाद में Mumbai के, Mumbai में और सारे विश्व में है, लेकिन मैं Mumbai की बात कर रही हूँ क्योंकि आई फ्रॉम Mumbai.
कि चार्जेस होंगे, राइट। हम्म।
तो कहीं भी आप जा सकते हैं। ऑनलाइन पे अब मैंने देखा है कि वन डे कोर्स है राजयोग का, तो कोई भी कर सकता है और experience कर सकते हैं ना वो, कुछ नहीं जाता है।
<laughs> जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। <laughs> बहुत सुंदर। <laughs> मित्रों, अनुजा जी ने बहुत प्यारी सी बात कही है और सबको इनवाइट भी कर लिया है कि भाई आप सभी जो भी अलग-अलग क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स है राजयोग का, ज़रूर ये करें क्योंकि ये मन को शांत और संतुलित करने वाला है और इसके लिए कुछ छोड़ने की ज़रूरत नहीं है।
बिल्कुल।
लेकिन ये कोर्स और ये मेडिटेशन आपको आपके क्षेत्र में सफलता ही प्रदान करने वाला है। शुक्रिया अनुजा जी, बहुत ही प्यारा सा मैसेज आपने सभी दर्शकों को दिया है अपने अनुभव से। अब इस बार जब आप माउंट आबू आई तो इस बार भी आर्ट और कल्चर विंग का प्रोग्राम था और एक विषय बहुत सुंदर था कि उत्कृष्ट समाज के निर्माण में कलाकारों की भूमिका, क्या भूमिका हो सकती है कलाकारों की उत्कृष्ट समाज में?
हम्म। हाँ, बिल्कुल। कलाकारों की भूमिका यही हो सकती है कि सारे समाज में ये अवेयरनेस पैदा करे कि हम यहाँ से जो ज्ञान लेकर जा रहे हैं उसको हम दूसरों को दें वहाँ जाकर, क्योंकि सब लोग यहाँ नहीं आ सकते हैं।
हम्म।
अगर आएंगे तो सब आप सभी भाइयों में, बहनों में, दीदियों में इतना एक्सेप्टेंस है। यहाँ मैंने जो देखा है हर चीज़ के लिए सुविधाएं है, हर किसी को भी ऐसा छोटा बड़ा नहीं है, किसी बात के लिए कोई फर्क नहीं है। तो यहाँ आके करेंगे, नहीं तो हम जे-, जो यहाँ से नॉलेज लेकर जा रहे हैं, ज्ञान लेकर जा रहे हैं, हम उसे वहाँ जाकर स्प्रेड करें, हर एक में उनमें वो अवेयरनेस पैदा करें कि brahmakumaris क्या है। मुझे लगता है ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मुझे मौका मिला है, जो ज्ञान मिला है मैं सबके साथ शेयर करूं और वो मैं करना चाहती हूँ और मैं करती रहती हूँ।
बहुत सुंदर। जी।
जो भी मुझे कोई अपने प्रॉब्लम्स लेकर आता है, मैं अपने बहुत सारे फ्रेंड्स को भेजती रहती हूँ सेंटर्स कि आप जाओ करो, 8 दिन का कोर्स है, आप करो, उसके बाद में आप अपने आप डिसाइड करो आपको जाना है नहीं जाना है, लेकिन पहले तो आप जाकर तो देखो, experience तो ले लो।
हम्म, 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 हम्म।
ऐसा कुछ नहीं है, आप जाएंगे तो आपको experience आएगा। तो ये अवेयरनेस सोसाइटी में पैदा करना चाहती हूँ मैं brahmakumaris के बारे में।
बिल्कुल।
और जैसे यहाँ के experience मेरे बहुत अच्छे हैं, मैंने बोला ना कोविड में मैंने ऑनलाइन पूरा ये लाइव चैनल आपका शुरू हो गया था, तो मैं लाइव amritvela मुरली सुनती थी, बहुत अच्छा, उससे मैं बहुत शक्तिशाली बन गई और मैंने कोविड के दरमियान अपने आप को पॉजिटिव रखा। उसके बाद में मैं मुझे ऐसे experience बता रही हूँ कि महाशिवरात्रि के टाइम मुझे ऐसे लगने लगा अंदर से कि राजयोग मैंने किया नहीं, मुझे वापस करना चाहिए। फिर मेरी mother in law, she is not well, she is bedridden, तो मैंने बोला कि मैं 25 मिनट चलकर जाऊंगी, कैसे होगा मेरे से। उसी दिन गोरेगांव सेंटर से रीना दीदी का मुझे मैसेज आया कि हम महाशिवरात्रि का उत्सव यशवंत नगर गोरेगांव में मना-, जो 5 मिनट की डिस्टेंस मेरे घर से, 2 मिनट के डिस्टेंस पे राजयोग का कोर्स, यानी बाबा की कृपा है मुझ पर। मैंने सिर्फ चाहा, मन में ये थॉट आया मुझे और तुरंत मैंने वन टू वन राजयोग का वापस कोर्स किया, महाशिवरात्रि में जाके ज्योतिर्लिंग के दर्शन किए।
जी। जी।
तो हर वक्त यहाँ आने के बाद भी ये बहुत ही सुंदर experience है।
हुँ, हुँ।
अभी के जो हमारे सेशन हुए उसमें भी तो ये एक Actor का योगदान brahmakumaris के लिए, सोसाइटी के लिए यही मैं हूँ रहेगा मेरे तरफ से एज एन Actor कि मैं सभी में ये अवेयरनेस पैदा करना चाहती हूँ।
बहुत सुंदर। ये तो हो गई कि आपकी भूमिका आपने कहा एक Actor के तौर पे और सभी एक्टर्स ये करें, ये भी एक सं-, संकल्प सभी ने लिया होगा।
हम्म,
हम सभी की चाहना और कामना है कि एक बेहतर समाज हो, एक बेहतर विश्व हो, तो हर एक की भी एक भूमिका ज़रूर बन जाती है कि ऐसे समाज के लिए वो भी कुछ करें।
बिल्कुल,
आप क्या कहेंगे कि अ, क्या करना चाहिए हर एक को ताकि हम अपने समाज को, विश्व को बेहतर बना सकें?
बिल्कुल, क्योंकि सबको ऐसा लगता है मैं क्यों करूं किसी भी चीज की शुरुआत,
जी, जी।
लेकिन हम एक एक हाँ
पॉलिटिशियंस करें, सरकार करें, ये एक चाहना रहती है।
हाँ कि कोई और करे, मैं क्यों करूं, लेकिन मैं बोलती हूँ कि सब का छोटा छोटे छोटी छोटी ऐसे आप अगर सब साथ में आएंगे, एक एक लोग, हम आप ये अपने मन से ये फीलिंग निकाल लें कि मैं क्यों, आप शुरू कीजिए, दूसरे लोग आपके साथ जुड़ जाएंगे।
हाँ। हम्म। हम्म।
बहुत सारी कहानियां हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि छोटे-छोटे तिनके या एक तिल्ली रहती है जो 7 लोगों में आप बांट के खा सकते हैं, इतनी छोटी सी। तो वैसे ही है, एक छोटे से आपने वो बेबी स्टेप्स जिसको बोलते हैं कि आप वो बेबी स्टेप ले लो। आप लोग क्या करते हैं कि यार देखेंगे, करूंगा मैं, राजयोग यहीं पर है, मैं देख लूंगा। नहीं, आप जाओ, करो। जब आप जाओगे, करोगे, वो एक बेबी स्टेप लोगे, फिर आप उसका experience कर सकते हो अपने आप। मैं नहीं बोलती हूँ कि मैं सभी को यही बोलती हूँ कि ये मेरा experience है, आपको चाहिए तो आप खुद ले लो।
हम्म। जी, जी।
तो वो है, तो हर एक को अपना experience दूसरों के साथ शेयर करके उन्हें वो मौका देना चाहिए कि आप भी एक ये experience करो। किसी को कोई फोर्स नहीं है, क्योंकि मेरे साथ ये experience अच्छा हो गया।
हम्म, हम्म, हम्म। ओपन इनविटेशन है सभी को। <laughs> बहुत सुंदर है। वैसे भी लोग आजकल अपनी समस्याओं में, अनेकानेक बातों में बहुत ज़्यादा उलझे हुए हैं। उन्हें लगता है कि मैं अपनी समस्याओं से कैसे मुक्त हूँ, चाहे व्यक्तिगत या परिवार की, और साथ ही व्यक्ति सफलता भी चाहता है।
बिल्कुल।
क्या ये जो, अ, Spirituality है, जो ब्रह्मा कुमारी सिखा रही हैं, जो ज्ञान योग, यहाँ आकर के उनकी समस्याओं का निदान हो सकता है और जीवन में जो उनका लक्ष्य है, जो सफलता वो चाहते हैं, वो प्राप्त कर सकते हैं?
हम्म, बिल्कुल प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि brahmakumaris आपके सॉल्यूशन, प्रॉब्लम की सॉल्यूशन नहीं देती है, लेकिन brahmakumaris वो राजयोग मेडिटेशन के थ्रू आप खुद अपने प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं, वो क्षमता आप में पैदा होती है। आपको अपने प्रॉब्लम्स नहीं तो हम पहले मैं क्या करती थी, 10 लोगों के साथ डिस्कस करती, अरे मेरे में मुझे ये प्रॉब्लम है, मुझे ये प्रॉब्लम है, ये स्ट्रेस है, ये डिप्रेशन है। आज मैं नहीं करती हूँ। तो वो जो शक्ति, वो जो क्षमता मेरे अंदर पैदा हुई है वो इनकी वजह से है। तो लोगों के मन में अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो 10 लोगों से डिस्कस करके वो 10 सॉल्यूशंस देंगे, लेकिन उससे कुछ नहीं बनता है, निगेटिविटी बढ़ती है।
हुँ।
अगर आपको कैसा लगेगा अगर मेरी प्रॉब्लम मैं खुद ही सॉल्व करूं, कितना पॉजिटिव और कितना अच्छा लगा। ये सब brahmakumaris की वजह से मैं सीखी हूँ कि अपने प्रॉब्लम्स को खुद ही सॉल्व करना है।
जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल। सॉल्व भी हो जाएगा और हम अपने जीवन के ध्येय की ओर भी अ, बढ़ेंगे बढ़ेंगे।
बिल्कुल, ध्येय की ओर अपना एम जो है, अपनी जो स्पिरिचुअल जर्नी, सबके अंदर वो Spirituality रहती है, हर एक आत्मा के अंदर, क्यों वही से बने हुए हैं हम, ईश्वर ने हमें बनाया हुआ है।
जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
तो वो Spirituality आपके अंदर है, उसको मौका दे दो आप।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
मैं चाहती हूँ कि सब वो मौका दे दे अपने आप।
<chuckles> ज़रूर, ज़रूर। एक बात जो प्रारंभ में आपने कही थी, वो चीज़ कइयों को अनुजा जी मुझे लगता है कि एक आने में एक बैरियर का रूप बनती है कि नहीं यहाँ आने के बाद तो हमें खान-पान छोड़ना पड़ेगा, अपना परिधान चेंज करना पड़ेगा, लोगों से मेल-मिलाप शायद हमारा छूट जाएगा, स्पिरिचुअल हो जाएँगे तो शायद जो हमने लाइफ में बहुत कमाने का, बहुत कुछ अचीव करने का सोचा है, वो करने का सब छूट जाएगा।
हाँ। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो शायद ये एक सोच है।
बिल्कुल।
क्या ऐसा है या ये सोच उनकी मिथ्या सी है?
बिल्कुल मिथ्या है, क्योंकि मैं पूरा एग्जाम्पल हूँ आपके सामने। मुझे भी ऐसा लगता था, लेकिन अपने आप में अवेयरनेस, एक्सेप्टेंस और जॉब सेटिस्फैक्शन मिलने लगा है अपने आप में।
हुँ।
अभी देखिए मैं बिल्कुल शांत हूँ, यहाँ बैठी हूँ, आराम से आपके साथ बातें कर रही हूँ। मुझे कोई चिंता नहीं है किसी बात की कि मुझे काम मिलेगा नहीं मिलेगा, मुझे शूटिंग आएगी नहीं आएगी। ये आपकी चेंजेस आ जाते हैं अपने आप में, आप में वो पावर आ जाती है कि आप शांति से रहो, अपने आप आपके प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं, आप अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते हैं। क्योंकि अगर आप एज एन Actor भी कुछ परफॉर्म करना चाहते हैं, वो मन की शांति, पीस बहुत ज़रूरी है, तो ही वो अंदर से निकल आती है।
हुँ।
वो इमोशंस लाने के लिए भी आपको पीस की ज़रूरत है।
बिल्कुल, मन का शांत होना, फ़ोकस्ड होना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, हाँ।
हुँ।
तो हर एक टाइम अगर आप बहुत स्ट्रेसफुल है, कुछ है, और आप 2 मिनट 1 मिनट के लिए भी योग लगाते हैं, आप ऐसा आपको महसूस हो रहा है कि मुझे मेमोराइज नहीं हो रहे डायलॉग, उस वक्त भी आप 1 मिनट के लिए योग लगाओ, तुरंत आपका अपने आप अंदर से आपके डायलॉग्स आ जाते हैं, वो शक्ति मिलती है। तो बहुत, यानी मैं एज एन Actor नहीं, किसी भी कोई भी आम आदमी के लिए भी बहुत ज़रूरी है।
<laughs> जी। ये तो बहुत सुंदर सी बात आपने कह दी कि भई 1 मिनट हमने मेडिटेशन किया, सारी चीज़ें मेमोराइज़ हो गई।
हम्म।
तब तो स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा और हर फील्ड के लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल, हर फील्ड के लिए, हर एज के लिए।
<laughs> जी, जी, जी। मेडिटेशन आज के जीवन के लिए बहुत-बहुत ज़रूरी हो गया है कि वो अपने आप को ईश्वर के साथ जोड़ें और अपने जीवन को आगे से आगे लेकर के चलें। जीवन में, परिवारों में, संबंधों में या बैलेंस बनाने में ये Spirituality कैसे आपको मदद करती है? क्योंकि ये भी बहुत एक बड़ा मुद्दा है व्यक्ति का कि मैं अपने कारोबार, परिवार में इतना व्यस्त हूँ कि अध्यात्म के लिए समय नहीं मिलता।
जैसे घर में ही ऐसे होता है कि बहुत सारे झगड़े आपस में होते रहते हैं। सास बहू का झगड़ा है, हस्बैंड वाइफ का है, बच्चों के साथ आपका। जैसे मेरे दोनों बच्चे फॉरेन में हैं, मेरी बेटी यूएसए में और बेटा ऑस्ट्रेलिया में है। और जब वो वहाँ हैं फॉरेन कंट्रीज़ में, तो उनकी थिंकिंग बिल्कुल अलग है।
हुँ, हुँ।
हम इंडिया में हैं, वहाँ से वहाँ गए हैं, तो उसमें कॉन्फ्लिक्ट होता है बहुत विचारों में, जनरेशन गैप भी है और वो वहाँ रह रहे हैं तो वहाँ की संस्कृति भी अब अडॉप्ट करते हैं।
जी, जी। हाँ, हाँ।
तो पहले मैं जब यहाँ इसमें नहीं थी योग में, बहुत झगड़े करती रहती थी अपनी बेटी के साथ <laughs> हर चीज़ में कि ये ऐसा मत कर, वैसा मत कर, ये मत कर, बहुत होता था और उससे बहुत स्ट्रेस बढ़ती थी।
हुँ, हुँ, हुँ। जी। हाँ, हाँ।
एक तो आप बहुत इमोशनली आपके बच्चे दूर रहते हैं तो वो एक आपके अंदर बहुत इमोशन रहता है कि बच्चे दूर हैं, और उसमें फिर उन्होंने वहाँ की संस्कृति अडॉप्ट करने लगे धीरे-धीरे, तो वो एक्सेप्टेंस जो है वो ये जब मेडिटेशन आप करने लगते हैं वो एक्सेप्टेंस आ जाता है।
हुँ।
आप सोच, आपकी थॉट प्रोसेस बदल जाता है कि हाँ वो वहाँ है, वहाँ की संस्कृति के हिसाब से चलेगी, वहाँ वो जॉब कर रही है, वहाँ उसकी प्रॉब्लम्स अलग होगी।
जी।
और क्या होता है, महिलाओं में मेनोपॉज भी चलता रहता है, जब आपके बच्चे जब जवान होते हैं तो वो एक स्ट्रेस भी अंदर से रहती है, तो वो भी उभर आती है, तो और भी झगड़ा होने लगता है, क्योंकि किसके ऊपर आप ये सब निकाले, वो घर वाले भी होते हैं, हस्बैंड ही होता है, बच्चे ही होते हैं, तो फिर वो स्ट्रेस बहुत रहता है।
<laughs> जी, जी। हाँ। <laughs> तो ऐसी स्थिति में भी ये Spirituality बहुत मदद करती है।
फिर बिल्कुल काम आती है Spirituality, बिल्कुल मेडिटेशन, क्योंकि वो जो शिवानी दीदी बोलते हैं ना पॉज, वो पॉज हर वक्त ज़रूरी होता है लाइफ में।
हुँ। जी। जी।
तो जब मैं झगड़ा करती थी बहुत, अभी जब मैं झगड़ा करती हूँ, ऐसे जब मुझे महसूस होता है कि अभी कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, मैं एक पॉज लेती हूँ और उसके बाद में फिर शुरू करती हूँ और उससे बात करती हूँ और फिर हमारी बातें अच्छे से होती है।
जी। हुँ, हुँ।
तो ये रिलेशनशिप आपकी स्ट्रांग बनाने में, आपके कॉन्फ्लिक्ट्स कॉन्फ्लिक्ट्स कम करने में, या जो मॉडर्न जैसे she is staying in USA, तो वो विचारधारा अपने आप में लाने में ये भी मदद करता है बहुत।
हुँ। हुँ। जी। बहुत सुंदर। मतलब पूरे जीवन के परिवर्तन के लिए बहुत-बहुत आवश्यक है ये Spirituality.
हम्म, बहुत।
बहुत अच्छा लगा अनुजा जी आपसे बात करके। आपके अनुभव से सभी बहुत लाभान्वित हुए हैं और ज़रूर अपने जीवन में भी सुंदर परिवर्तन लाएंगे। यहाँ आने के लिए, हमसे बात करने के लिए दिल से आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। मित्रों, जीवन में आध्यात्म का होना, राजयोग का होना कितना ज़्यादा ज़रूरी है कि हमने अनुभव से सुना, अब कुछ और कहने की आवश्यकता नहीं। सचमुच हम सभी चाहते हैं कि जीवन की सारी समस्याएं हमारी सहजता से सरल हो जाएं, उनका निदान हो जाए। हम जीवन में सुख शांति पूर्वक सफलता की ओर बढ़ें, लक्ष्य की ओर बढ़ें, यही हमारी कामना होती है। और आध्यात्म इसे कितना सहज कर देता है, सरल कर देता है। पारिवारिक संबंधों को भी कितना ज़्यादा मिठास से भर देता है। जीवन में यही तो हम सबको चाहिए। फिर क्यों ना एक कदम आध्यात्म की ओर, राजयोग की ओर बढ़ाएं और स्वयं अनुभव करके देखें कि जीवन कैसे खुशहाली से भरपूर होता चलता है। ज़रूर इसका अनुभव कीजिएगा। नमस्कार, ओम शांति।